नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है मौलोई और आप लोगों को फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है हम लोगों का इस बीशनी होए यूटूब चैनल में दोस्तो आज फिर से मार्केट में एक बहुत ही हाई दूमन डेवल प्रोड़क्ट बीजनस आईडिये के बार में एक स नमपूर्ण बिजनस प्लैन आप लोगों को आज का इस वीडियो में पूरा डीटेल्स में सेयर करने वाला हूं दोस्तो आज का बीजनस प्लैन मार्केट में हाई डियोमन प्रोड़क्ट होने का में कारण यह है की हर एक फ्रेमिल में रोज आना इसंसे इस्तेमल किया जात से मुझे आप लोगों को और भी बहुत सब्सक्राइब के बारे में जानकर देने की मोटिपीर्शन हमें सा मिलता रहेगा और इसी के साथ साथ आज हम अब लोगों को हार एक फैमिली का रसवी में इस्तिमाल किया जाना वाला कुरियंडर सीट यानि धनिया और उसका पावड किया जा सकता है तो भी दोस्तों चलिए अभी स्टेप बाई स्टेप इसका बीजनेस प्लन होने वाला है उससे अम लोग डीटेल्स में समझ लेते हैं अब को इस को लेंडर सीट यानि धनिया और उसका पावडर का जो बीजनस होने वाला है उसे स्टार्ट करने के लिए अलग अलग तरी के से जुगर कर सकते हो पहला अब लोग कोलकाता बोड़ो बाजार या कोलकाता राजाकाडर मार्केट या दिल्ली के खाडी बाउली मार्केट जो कि एसी अमादेस का सबसे बड़ा ड्राइफूट और मतलाओं का होल्चल मार्केट होता है इन सारे मार्के सबसे ज्यादा मत्र में खेती किया जाता है वहां का किशनों के पास से भी अब लोग डिरेक्टली इसे खरीच सकते हो यह कि अब यह बहुत सब्सक्राइब में मिलने का उमिद ज्यादा रहता है और तीसरा अब लोग इंडिया मार्ट डॉट इन अलिवाबा डॉट कॉम या अब लोग इसे लगबग 40-50 रूपे से लेकिए साथ रूपे में पर किलो की हीजब से इसे आप लोग बिल्कुल होल सेलेड में पार्टेस कर सकते हो और उसके बाद आप लोग को लेना होगा कुछ पैकेजिंग मेटरियल्स इसके लिए आप लोग को इस टैप का पाउच या कुछ transparent container को भी आप लोग यूज कर सकते हो लेकिन आप लोग अगर खुद का brand name के साथ इन सरे pouch packets को या इन सरे transparent container में branding करने वाला stickers को खुद का brand name के साथ प्रिंटिंग कर बाना चाते हैं तो इसके लिए आप लोग को थोड़ा extra खर्ज भी करना पड़ेगा इसका alternative उपा प्रिंट कर बारे में सोच सकते हों और मैसीनर की सबसे अब लोगों को एक वेड मैसीन एक मैनुवल हैंड सीलिंग मैसीन और एक मसला grinding मैसीन या स्पाइस ग्रांडिंग मैसीन को लेना होगा जिसके लिए छोटा स्तर में इस बिजनस को स्टार्ट करने के लिए अब लोग दूब में गर्मा लेना होगा लेकिन अब लोग अगर इव नहीं भी करते हैं तो आप लोगों को बात में कोई दिक्कत भी नहीं होने वाला है उसके बाद इसे मसला ग्रांडिंग मैसीन के मदद से इसे पीस कर इसका एक बारिक पावडर कर लेना होगा और पैकेजिंग कर कर सकते हों या इसका पावडर के भी अब लोग इसे पैकेजिंग कर सकते हों जिसमें से अब लोग 50 जगाम 100 ग्राम से के 500 जुप सकते हगे दोस्तों अगर बात किया जाए इस बिजन में आपका प्रॉफिर मर्जिन के बारे में तो फिर अब लोग मार्केट से इन से धिनिया का दाने को बिल्कुल होल्चेल रेट में 50 रुपे पर किलो के हिसाब से भी खरीते हैं तो अब लोगों को इसे पैकेजिंग करने में और आ सकते हो लेकिन आपको बीजन में जो भी थोख फ़पिन होने वाला है ओपिन करता है आपका प्रॉडक्त से ल करने बाला एरिया प्रॉडक्ट डिमांड और पार्डे अब लोग कितना प्रॉडक्त से ल करते हैं उसके ऊपर लेकिन फिर भी आप लोग पार्डे का 10-15 kg द्विरच रखना ही होगा और साथ साथ बहुत सारा मेहनत भी उस बिजनस के पीछे करना पड़ेगा वाकि इस बिजनस में आपको कुछ लाइसेंस का भी रिक्वर्मेंट रहता है इसके लिए आप लोग को एक ट्रेट लाइसेंस जी एश्टी नंबर एप एसेस एई लाइस अब लोगों को एक खुद का बैंक एकॉंट नंबर का भी जोड़ होने वाला है तो फिस दोस्तों बस यही था आप लोगों के लिए आज का एक छोटा सा इंफ्रमेंशन उमीद करता हूं कि आज के इस इंफ्रमेंशन आप लोगों के लिए बहुत ज़्यदा हेल्फूल हो तक के लिए stay connected to this new business ideas for everyone and thanks for watching this video